नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल पर। मित्रों, आज हम बात करेंगे वाटरप्रूफिंग करने की छठी विधि के बारे में। जी हाँ दोस्तों, मैं ऑलरेडी वाटरप्रूफिंग पर 5 वीडियो बना चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो उन्हें इस वीडियो के खत्म होने के बाद जरूर देख लीजिएगा। मित्रों, कई लोगों का सवाल आ रहा था कि फाउंडेशन वाटरप्रूफिंग करवाने के लिए सबसे बेस्ट विधि कौन सी है। तो दोस्तों, आज जो मैं आपको बताने वाला हूँ इसी को मैं फाउंडेशन वाटरप्रूफिंग करवाने की सबसे बेस्ट विधि मानता हूँ और इसके पीछे कारण भी है जो कि हम आगे वीडियो में बात करेंगे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब करें और पास का बेल आइकन भी ऑन कर दें ताकि मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो मित्रों, आज जिस केमिकल के बारे में हम बात कर रहे हैं वो है डॉक्टर Fixit bitufix। दोस्तों, इसे खासकर भूमिगत ढांचों की वाटरप्रूफिंग के लिए ही बनाया गया है। मतलब जो स्ट्रक्चर्स जमीन के नीचे रहते हैं उन्हीं के लिए खासकर इसको डिजाइन किया गया है। यह बिट्यूमिनस इमल्शन का एक घोल है जिसे आपको गर्म करके नहीं लगाना पड़ता। जनरली पहले के ज़माने में क्या होता था फ्रेंड्स, अगर आपने मेरी फर्स्ट नंबर की वीडियो देखी होगी तो उसमें हमने बात की थी टार वाटरप्रूफिंग की। तो हमें कोल टार मतलब डामर को गर्म करके लगाना पड़ता है, वहीं इसे लगाने के लिए हमें इसे गर्म नहीं करना पड़ता। मित्रों, सबसे पहले हम इसको लगाने का प्रोसेस जान लेते हैं, फिर हम बात करेंगे इसके फ़ायदे नुकसान की। तो मित्रों, सबसे पहले इसे लगाने के लिए हमें सरफेस को साफ सुथरा कर लेना है। सफाई का तरीका वही रहेगा जो हम पिछली वीडियोस में करते आ रहे हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूं ताकि जिन लोगों ने वो वीडियोस नहीं देखी होगी उनको भी साफ सफाई के प्रोसेस के बारे में थोड़ा पता चल जाए। तो मित्रों, साफ सफाई करने से पहले आप एक चीज़ मेक श्योर कर लें कि आपने जितनी तराई करनी थी उतनी कर ली है ना, क्योंकि दोस्तों वाटरप्रूफिंग करने के बाद हम बिल्कुल तराई नहीं कर सकते हैं, क्योंकि एक प्रकार से वो स्ट्रक्चर सील पैक हो जाता है। इसलिए आप पहले ये मेक श्योर कर लें कि आपको जो 28 दिन तराई करनी है वो आपने करी है या नहीं। अगर नहीं करी है तो पहले तराई कीजिए, फिर बाद में इसको लगाइए। तराई हो जाने के बाद हमें ये देखना है कि अंदर नमी ना हो। तो दोस्तों, जब ये मेक श्योर हो जाए कि आपकी तराई वगैरह हो गई है तो आपको सबसे पहले अपनी सरफेस को प्लेन कर लेना है। मतलब सरफेस कहीं से उबड़ खाबड़ हो, ऊंची नीची हो, तो उसको आप प्लेन करवा लें। आप सरफेस को ग्राइंडर या छेनी हथौड़ी की सहायता से भी प्लेन करवा सकते हैं। उसके प्लेन हो जाने के बाद हमें अपनी फुटिंग और फाउंडेशन को स्टील की ब्रश से रगड़ लेना है। स्टील की ब्रश से रगड़ने के बाद उसे हमें झाड़ू से साफ कर लेना है। दोस्तों, हम अपनी सरफेस को स्टील की ब्रश से इसलिए रगड़ते हैं ताकि उस पर कोई लूज पार्टिकल हो तो हट जाए। इसलिए आपको एक बार स्टील की ब्रश से रगड़ने के बाद उस पर झाड़ू मार लेनी है। झाड़ू मारने के बाद आपको उसे अच्छे से पानी से धो लेना है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, हम ये सब लूज पार्टिकल्स हटाने के लिए कर रहे हैं, तो आपको साफ सफाई अच्छी तरह करनी है, कहीं ऐसा ना हो कि धूल मिट्टी या लूज पार्टिकल्स रह जाए। फिर पानी से साफ करने के बाद उसे अच्छे तरह सूखने देना है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, वाटरप्रूफिंग करने से पहले एक बार चेक कर लें कि अपने स्ट्रक्चर के अंदर बिल्कुल नमी ना हो, क्योंकि नमी आपका सारा काम खराब कर सकती है। क्योंकि यदि आप गीले स्ट्रक्चर पर Waterproofing Paint करवा देंगे तो नमी अंदर टैप हो जाएगी।
और ये भी हो सकता है कि आपकी वाटरप्रूफिंग फेल हो जाए, इसलिए पहले एक बार अच्छे से चेक कर ले कि स्ट्रक्चर के अंदर कतई नमी ना हो। अब दोस्तों सिंपली आपको क्या करना है कि आपको इसकी बाल्टी खोलकर इसे अच्छे से मिला लेना है। मिलाने के बाद आपको सिंपली जो हमारी पेंट की ब्रश आती है उससे आपको इसका कोट अप्लाई करना है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, दूसरा कोट तभी अप्लाई करें जब पहला कोट सूख जाए। दोनों कोट्स के बीच में चार से छः घंटे का गैप होना चाहिए। और ये ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स कि आपको हमेशा हर कोट डायरेक्शन चेंज कर करके लगाना है। मतलब जैसे यदि आपने पहला कोट हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में लगाया है तो दूसरा कोट आपको वर्टिकल डायरेक्शन में लगाना है। और यदि आपने पहला कोट वर्टिकल डायरेक्शन में लगाया है तो दूसरा कोट आपको हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में लगाना है। मतलब आपको हर कोट लगाने के बाद दिशा बदल देनी है और कम से कम इसके दो कोट तो होने ही चाहिए। तीन करेंगे तो उसमें आपका ही फायदा है, लेकिन कम से कम दो कोट तो करा ही सही। तो दोस्तों ये तो हो गया इसको लगाने का तरीका। अब हम बात कर लेते हैं इसके कुछ फायदे नुकसान की। तो दोस्तों सबसे पहले हम इसके फायदे की बात करते हैं। इसका पहला फायदा है कि ये दो कोट करने के बाद 500 माइक्रोन की थिकनेस अचीव कर लेता है। दूसरा फायदा इसका यह है कि टार की तुलना में इसे बहुत आसानी से लगाया जा सकता है। दोस्तों डामर की वाटरप्रूफिंग करने के लिए हमें उसे गर्म करना पड़ता था, लेकिन इसमें ऐसा कोई हेडेक नहीं है। तो ये चीज़ हमारे लिए तो अच्छी है ही, ऊपर से पर्यावरण के लिए भी अच्छी है, क्योंकि जब हम टार को गर्म करते हैं तो उसमें से बहुत सारी जहरीली गैसें निकलती है, जो कि पर्यावरण के साथ साथ हमारे लेबर की हेल्थ पर बहुत बुरा असर डालती है। ऊपर से ये लगाने में बड़ा आसान है, तो इससे हमारी मैन पावर भी बहुत ज़्यादा बच जाती है और लेबर कॉस्ट भी बहुत कम आती है। मित्रों अब इसके तीसरे फायदे की बात करते हैं। तो दोस्तों ये टार के मुकाबले आरसीसी और ईंटों पर अच्छी तरह चिपकती है। वहीं यदि हम डामर की वाटरप्रूफिंग करते थे तो कुछ ही समय बाद डामर पपड़ियों के रूप में झड़ जाती थी। उसका एक यह भी कारण है कि हमारा डामर हमारी कंक्रीट और ईंटों की सतह पर इतनी अच्छी तरीके से नहीं चिपक पाता। वहीं इस केमिकल को बनाने में इस बात का स्पेशल ध्यान रखा गया है कि यह हमारी सरफेस पर अच्छी तरह चिपके। मित्रों डॉक्टर फिक्सिट bitufix में 50% तक लचीलापन है। वहीं टार या डामर में लचीलापन ना होने के कारण जो हमारे स्ट्रक्चर में एक्सपेंशन और कॉन्ट्रेक्शन होता है वो टार की लेयर सह नहीं पाती और फटकर पपड़ी में तब्दील होने लगती है। वहीं इसमें 50% लचीलापन होने के कारण ये जो भी हमारे स्ट्रक्चर में एक्सपेंशन और कॉन्ट्रेक्शन होता है उसको कंफर्टेबली सह लेती है। मित्रों उसके अलावा इसका एक और बड़ा फायदा है कि ये ज़्यादा महंगी नहीं होती, इस कारण एक आम आदमी भी इसको लगवा सकता है। और मेरी सलाह आपको ये रहेगी कि इसे ज़रूर लगवा लें। दोस्तों ये वीडियो किसी ब्रांड के द्वारा स्पॉन्सर नहीं है, मुझे बस ये केमिकल पर्सनली पसंद है, इसलिए मैंने इस पर वीडियो बनाई। तो मित्रों ये तो हो गए इसके कुछ फायदे नुकसान। अब हम बात कर लेते हैं इसके कवरेज एरिया की। तो दोस्तों एक के जी घोल में आप 10 स्क्वायर फीट की वाटरप्रूफिंग कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा कोट करते हैं तो ये थोड़ा कम हो जाएगा, लेकिन अगर आप दो कोट तक करते हैं तो आप एक किलो में 10 स्क्वायर फीट तक वाटरप्रूफिंग कर सकते हैं। और यदि आपको बजट का आइडिया बताऊं तो मुश्किल से आपके घर में लगभग छः सात हज़ार का सामान आएगा। दोस्तों ये मैं एक नॉर्मल छोटे घर की बता रहा हूँ, अगर आपके घर का साइज़ थोड़ा ज़्यादा होगा तो ऑब्वियसली उसमें थोड़ा ज़्यादा केमिकल लगेगा, लेकिन एक नॉर्मल घर में आप मजदूरी सहित मानकर चलिए कि मैक्सिमम आपके सात आठ दस हज़ार से ज़्यादा नहीं लगेंगे, लेकिन फिर भी आप स्क्वायर फीट के हिसाब से अपना एरिया नाप लीजिएगा। मित्रों यदि मैं अपने ओपिनियन की बात करूं तो वैसे तो मार्केट में बहुत सारी विधियां उपलब्ध है, लेकिन फाउंडेशन की वाटरप्रूफिंग करने के लिए मुझे ये विधि सबसे बेस्ट लगती है। ये किफ़ायती भी है और असरदार भी।
अच्छा मित्रों, मैं इसका एक नुकसान तो बताना ही भूल गया। इसका बस एक ही नुकसान है कि जब आप फाउंडेशन की वाटरप्रूफिंग कर ले और जब बैक फिलिंग करवाए तो ध्यान रखिएगा कि उसमें कोई नुकीला मटेरियल ना हो, क्योंकि नुकीला मटेरियल इसकी सरफेस को फाड़ सकता है। हालांकि उससे कुछ ज़्यादा फर्क तो नहीं पड़ेगा, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत तो फर्क पड़ेगा ही सही। तो दोस्तों ये थी हमारी वाटरप्रूफिंग की छठी विधि। इसके बाद एक और वीडियो आएगी, उसके बाद हम अगली स्टेप पर मूव कर जाएंगे, क्योंकि दोस्तों वाटरप्रूफिंग की तो बहुत सारी विधियां हैं, हर एक तरीके को लेकर बैठे तो बहुत समय बीत जाएगा। इसलिए मैं आपको मेन मेन सात तरीके बताऊंगा। उसके बाद ये घर बनाने की सीरीज को खत्म होने के बाद हम हर एक तरीके को आराम से एक्सप्लेन करेंगे। लेकिन अभी इस वीडियो के बाद सिर्फ एक वीडियो और आएगी। ओके फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो अभी फॉलो कर लीजिए। मेरा इंस्टाग्राम आईडी आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा और आपको इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। अगर आपका कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर कांटेक्ट कर सकते हैं। और अगर आपको civil engineering, architecture, interior designing, वास्तु शास्त्र आदि से जुड़ी कोई भी स्टडी मटेरियल खरीदना हो तो आप नीचे दिए गए अमेज़न स्टोर के लिंक से बाय कर सकते हैं। वहाँ आपको मेरे द्वारा बनाई गई बेहतरीन किताबों की लिस्ट देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों इसी के साथ वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। मैं मिलूंगा आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।